असलाम अलेकॉम वेलकम टू लाइवली कुकिंग आज हम बनाएंगे फ्रेंच टोस्ट एक सिंपल तरीके से और एक न्यूटिलर फिल्ड इसके लिए सबसे पहले हम तीन अदद अंड़े लेंगे अब हम इसमें चीनी एड़ करेंगे मैं यहाँ पे इसमें शीड खाने के चमच चीनी शामिल करें हूँ आप अपने टेस्ट के साब से कम या ज्यादा कर सकती हैं दार चीनी का पाउडर है बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है इसमें यह हम डालेंगे इसमें एक चुथाई टी स्पून वनिल्क हम इसमें एड़ करेंगे छे खाने के चमच मैं अंदाजे से एड़ करें हूँ आप टेबल स्पून से एड़ करें अब हम अच्छी तरह से बीट करेंगे अंडों को अच्छी तरह से बीट करके हम एक साइट पर रखेंगे अब हम ब्रेट लेंगे तकरीबन 7-8 अदद आप ब्रेट ले ले इस तरह आप और इस तरह करके कटर की मदद से आप कट भी लगा सकती हैं मैं यहाँ पर यह आप देख सकती हैं मैंने काफी से अदा ब्रेट इस तरह करके कट कर लिए हैं क्योंकि बच्छों को बना कर देने हैं अब मैं इसके उपर न्यूटेला लगा रहे हूं आप फूट जैम भी लगा सकती हैं या फिर जो स्वीट चीज होती है तो आप उससे भी इसके फिलिंग कर सकती हैं अगर आप चाहें तो आप किनारे हटा दें इस तरह हम इसके उपर लगाएंगे न्यूटेला लगा दे या फिर फूट जैम लगा दे जो भी बच्छों को पसंद हो और दूसरे स्लाइस हम इसके उपर रखेंगे इस तरह हम दूसरे स्लाइस इसके उपर रखेंगे और साइट पर रखेंगे इसी तरह हम सारे बना लेंगे जो दूसरे स्लाइस है इसके उपर भी मैं न्यूटेला लगा रही हूँ न्यूटेला लगा लेने के बाद हम इसके उपर स्लाइस रखेंगे अगर आप चाहें तो आप इसे ऐस इस भी फ्राइ कर सकती हैं मैं यहाँ पर इसे कटर से कट कर रही हूँ क्योंकि बच्चों को बना कर जब हम देते हैं इस तरह की चीजे तो वह बहुत शोक से खाते हैं तो कोई साभी कटर हो आपके पास तो इस तरह आप बिस्किट कटर से इसको कट कर लें तो आप सिंपली इस ब्रेट को कट करके मिक्सर में डिप करें और अगर आपको इस तरह करके न्यूटेला या फिर चीज वगारा से फिल करके बनाने हो तो आप फिल करें और इस तरह कटर की मदद से कट कर लें तो यह मैंने कट कर लिए है अब यह रेड़ी है फ्राइं के लिए ब्रेट को हम उठा कर डिप करेंगे मिक्सचर में इसी तरह अगर बच्चों को किनारे पसंद ना हो ब्रेट के तो आप इससे कट करके धूप में सुखा के आप इसके ब्रेट क्रम्स बना सकती है तो यह हम मीडियम हीट पर इसे फ्राइ करेंगे बहुत ज़्यादा आपनी नहीं डालना फ्राइ पैन में वस थोड़ा सा शैलो फ्राइ हमने करना है तो यह सिंपल है इस तरह यह सिंपल में जो मैंने ब्रेट कट करके रखे हुए थे तो इस तरह मैं अंडे के मिक्सचर मे डिप करके इसे फ्राइ कर रही हूँ और दोनों तरफ से अच्छी तरह से गोल्डन कलराने पर हम इसे डिशॉट करेंगे तो यह एक त्यार इसे डिशॉट करेंगे इसी तरह हम सारे डिशॉट कर लेंगे और जो अब न्यूटला फिल्ट है हमारे वो भी हम इसी तरह फ्र कराने तक हम इसे दोनों साइट से फ्राय करके डिशॉट करेंगे तो ये आप बच्छों को बनाकर लंच बॉक्स में दे सकती हैं और आप खुद भी नाश्टे में इसे सर्फ कर सकती हैं या फिर टी टाइम में बहुत ही डिलिशियस बहुत ही जबरदस्ट फ्रेंच टोस्ट हमारे त्यार हैं तो आप इसे बनाएए ज़रूर ट्राइ कीजिए और मुझे फीड़बेक ज़रूर दीजिए मेरी रेसिपी इसको शेयर कीजिए अपने फ्रेंड एंड फैमली के साथ और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा थैंक यू फॉर वाचिंग अल